तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel trade for profit में। उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। हमारे वीडियो अगर अच्छे लगते हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। bitcoin के प्राइस में एक गिरावट और देखने को मिली है। कल के दिन bitcoin के प्राइस ने अच्छा खासा यहाँ पर लगभग 38,000 के नियर अबाउट जाने की कोशिश की थी, लेकिन वहाँ से प्राइस को फिर रिजेक्शन मिला और प्राइस में फिर एक गिरावट हमें देखने को मिली। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये एक जोन निकल कर आ रही है जो मैंने पहले भी एक वीडियो में आपको बताई थी कि यहाँ पर इस जोन में प्राइस सपोर्ट ले सकता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस जोन में प्राइस सपोर्ट ले सकता है और इस जोन से थोड़ा सा पुल बैक लेने की कोशिश करेगा। अगर यहाँ पर हम आरएसआई को देखते हैं तो हम देख सकते हैं कि आरएसआई नीचे बिल्कुल 40 के लेवल के नीचे चली गई है और जैसे कि मैंने बताया ही है 60 के ऊपर आरएसआई है तो मार्केट थोड़ा सा बुलिश हो सकती है और 40 के नीचे अगर आरएसआई जाती है तो फिर अच्छी खासी गिरावट भी होती है। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो आरएसआई जब 40 के नीचे यहाँ पर क्रॉस हुई है नीचे के साइड तो अच्छा खासा गिरावट भी हमें देखने को मिली है दो दिन में। 46,500 के बाद 35,000 तक ये दो लेवल थे जो एक जोन का काम कर रही है। bitcoin के प्राइस वहीं पर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर देखो एक चीज़ मैं बताऊंगा वीडियो में थोड़ा सा आगे, उस चीज़ को ध्यान से देखना और ध्यान से समझना उस चीज़ को। दोस्तों अगर फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की बात करेंगे तो हम देख सकते हैं कि 20 का लेवल यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है और कल के दिन अगर हम बात करेंगे तो एक्सट्रीम फियर था यानी 25 का लेवल था, आज 20 तक पहुँच गया है और लास्ट मंथ की अगर बात करेंगे तो 11 के आसपास था। ठीक है, तो थोड़ा सा ये और नीचे आ सकता है। नीचे जब आएगा थोड़ा मेरे ख्याल से 10-12 तक, तो फिर वहाँ से थोड़ा सा मार्केट में एक पुल बैक आने की उम्मीद है। ठीक है, तो चार्ट पर हम देखेंगे, अगर हम यहाँ पर बाइनेंस एक्सचेंज का चार्ट लेते हैं तो हम देख सकते हैं बाइनेंस एक्सचेंज के चार्ट पर भी प्राइस लगभग 36,600 के आसपास ही नियर अबाउट ट्रेड करता दिख रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं कि काफ़ी नीचे मामला है और अगर यहाँ पर देखेंगे तो 100 पीरियड का मूविंग एवरेज ये है, सिंपल मूविंग एवरेज, और bitcoin के प्राइस को लगभग यहाँ पर एक रेजिस्टेंस मिला था 45,000 के आसपास। ठीक है, अगर ये एरिया क्रॉस होता और 48,000 को bitcoin ब्रेक करता तो बुलिश ट्रेंड पकड़ लेता bitcoin, लेकिन यहाँ पर इस तरीके की न्यूज़ेज आ रही हैं लगातार। आप देख रहे हो कि रशिया और यूक्रेन के वॉर की न्यूज़ है, उसके बाद फेडरल रिजर्व के इंटरेस्ट रेट बढ़ने की बात हो रही है, उसका भी मार्च के महीने में आना है। तो इस वजह से मार्केट में थोड़ा सा पैनिक यहाँ पर क्रिएट होता हमें दिख रहा है। कि वीकली चार्ट पर जो यहाँ पर मैंने सीक्रेट रिवील किया था कि ये जो येलो कलर की लाइन देख देख रहे हो आप, उस वीडियो में मैंने वाइट कलर की लाइन दिखाई थी, हालांकि कलर से कुछ नहीं है, ये पीवोट लेवल है। ठीक है, bitcoin का प्राइस इसके नीचे ट्रेड कर रहा है। अगर आप वीकली चार्ट पर आप हिस्ट्री देखोगे bitcoin की तो जब भी पीवोट पॉइंट के नीचे आया है मार्केट ने एक अच्छी खासी गिरावट की है। ठीक है, और यहाँ पर 2019 और 2020 में ये पीवोट पॉइंट लगभग बराबर बने थे और उसके बाद प्राइस इसके ऊपर नीचे ऊपर नीचे यानी एक साइडवेज कंडीशन में ट्रेड करता दिख रहा था और उसके बाद जब इसमें ब्रेकआउट आया था तो अच्छा खासा लेवल ऊपर गया था। अब यहाँ पर बात आती है दोस्तों कि जैसे कि वीडियो के थंबनेल पर आपने देखा है कि यहाँ पर ये गिरावट आखिर जो हो रही है, यहाँ पर seventy thousand, sixty nine thousand से प्राइस लगातार नीचे गिरता चला जा रहा है। कब रुकेगी गिरावट? काफ़ी लोगों के पोर्टफोलियो आधे से भी कम हो गए हैं, तो उनको ये जानने की कोशिश करना है गिरावट कम रुक, कब रुकेगी। तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि bitcoin का प्राइस, एक सीक्रेट और रिवील करता हूँ इसमें, bitcoin का प्राइस जब भी गिरता है तो वीकली चार्ट पर अगर 40 के नीचे जाती है आरएसआई तो बड़ी गिरावट करता है। आप देख सकते हो यहाँ पर मैं पहले भी बता चुका हूँ, यहाँ पर देखो ज़रा सही आरएसआई नीचे गई और एक बड़ी कैंडल बनी। अभी हम देखेंगे तो बिल्कुल एक मतलब एक जो कहते नहीं है कि बिल्कुल पहाड़ की चोटी पर लटके हुए हैं, अगर ये नीचे की ज़मीन हल्की सी गायब हुई तो एक बड़ी गिरावट होगी। तो नीचे की ज़मीन का मतलब ये है कि यहाँ पर देखो कि आरएसआई गिर के जब नीचे आई है तो इसने 40 सपोर्ट लिया है। यहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हो, मैं आरएसआई को थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। देखो ये थोड़ा सा नीचे गई थी, कितनी बड़ी एक कैंडल बनी थी, लेकिन फिर इसने अपने आप को रिकवर किया, प्राइस ऊपर चला गया। उसके बाद फिर यहाँ से गिरावट हो रही है। अभी अगर हम देखेंगे तो 40 सपोर्ट पर आने की कोशिश कर रही है, लेकिन यहाँ पर मुझे एक गड़बड़ी नज़र आ रही है। अगर हम देखेंगे तो आरएसआई 40 को नीचे धीरे धीरे क्रॉस करने की तैयारी कर रही है। तो यहाँ से मैं छुपाने की कोशिश कुछ भी नहीं करूँगा कि यहाँ से मार्केट पुल बैक ले सकती है। देखो ये सपोर्ट एरिया है, यहाँ पर आरएसआई को जब आप आरएसआई को लगाकर चार्ट पर ट्रेड करते हो तो वहाँ पर भी हमारे पास जो प्राइस एक्शन का जो सिस्टम है ना, प्राइस एक्शन की जो स्ट्रेटजी है वही काम आती है। प्राइस कहाँ है? अभी एक सपोर्ट एरिया पर है। प्राइस अगर यहाँ से नीचे गिरता है तो मैं इससे पहले भी आपको बता चुका हूँ कि प्राइस कहाँ तक जा सकता है। यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो लेवल जो ब्लैक कलर के लेवल में यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं, थर्टी वन थाउजेंड से लेकर ट्वेंटी नाइन थाउजेंड तक, मतलब जो नीचे की रेड कलर की जोन है ये थर्टी वन थाउजेंड से ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के बीच में है। अब यहाँ पर आरएसआई देखो, एक चीज़ और बता देता हूँ, घबराने की उतनी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैं आपको जो चीज़ें हैं बिल्कुल फैक्ट वो बताने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, देखो आरएसआई जब भी 40 के नीचे आती है थोड़ा ही सा नीचे जाती है, ज़्यादा नीचे नहीं जाती है, उसके बाद पुल बैक करके प्राइस ऊपर चला जाता है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर भी देखो आरएसआई नीचे गई तो यहाँ से लगभग 29 तक आरएसआई गई। यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये एरिए में यहाँ पर भी आरएसआई लगभग 33 तक गई। अभी जो पिछला यहाँ पर हुआ था मामला उसमें आरएसआई जो नीचे आई थी उसमें 37 तक गई थी। तो यहाँ से कहने का मतलब यह है कि अभी 39 के आसपास चल रही है, थोड़ा सा आरएसआई अगर और नीचे जाती है तो इस सपोर्ट को तोड़कर bitcoin का प्राइस इस सपोर्ट तक आ सकता है। दोस्तों आपके सामने पिक्चर पूरी तरीके से क्लियर होनी चाहिए। यहाँ पर मैं अगर बता दूँ आपको प्राइस यहाँ जा सकता है वहाँ जा सकता है तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। फिलहाल यहाँ पर मैंने आपको फेयर एंड ग्रीड इंडेक्स भी दिखाया जो कि 20 के लेवल पर खड़ा है, थोड़ा सा नीचे और आ सकता है। उसके बाद मार्केट में थोड़ा सा पुल बैक तो आना चाहिए कि इस तरह से मार्केट नीचे आई थी, तो जब भी आप देखोगे नीचे आई है तो फ़ौरन नीचे नहीं आई है। अगर हम देखेंगे तो देखो इस टॉप से गिरी, यहाँ तक गिरी, ठीक है।
और उसके बाद मार्केट ने बढ़त की, मतलब ऊपर के साइड ये देखो, ये ऊपर गई, फिर ये नीचे गिरी, फिर दो कैंडल ऊपर बनी, फिर नीचे गिरी, फिर दो कैंडल ऊपर बनी, फिर नीचे गिरी, फिर ऊपर गई, फिर नीचे गिरी, और फिर धीरे धीरे ऊपर जाती हुई फिर यहाँ तक गई और फिर नीचे फिर ऊपर। तो इस तरीके से यहाँ पर फिर नीचे फिर ऊपर का मतलब ये हुआ कि मार्केट मेरे भाई कभी भी मत सोचना कि यूँ सीधी नीचे गिर जाती है, ऐसा नहीं होता है। मार्केट हमेशा बार बार इसलिए बताता हूँ ताकि आप लोग क्रिप्टो करेंसी में नए हो, ट्रेडिंग में नए हो, तो आपको ये सब चीज़ें समझ में आए कि अगर मार्केट यूँ इस तरह से गिरेगी तो इस तरह से थोड़ा सा ऊपर जाएगी, ये डाउन ट्रेंड होगा, ठीक है। मतलब कहने का मतलब ये है कि जैसे कि ये लो बना, मार्केट थोड़ा सा ऊपर गई, फिर मार्केट जब इस पॉइंट से गिरेगी तो इस लो को तोड़ने की कोशिश करेगी, ठीक है। यहाँ पर गिरी, वापस आकर इसी लेवल को टेस्ट करेगी और नीचे गिरेगी, तो ये डाउन ट्रेंड। अप ट्रेंड इसका जस्ट अपोजिट होता है, इस तरह से चला, ये गया, इस हाई को तोड़ा, ठीक है, फिर यहाँ तक आया, फिर इस तरह से, तो ये होता है अप ट्रेंड। आई बात समझ में? तो ये ट्रेंड इज़ योर फ्रेंड ऐसा बोला जाता है। तो ये ट्रेंड आपको समझना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए यहाँ पर मैं बार बार बताता हूँ, अपने हर वीडियो में बताता हूँ, ट्रेंड का जिक्र ज़रूर करता हूँ। अब यहाँ पर बात आती है छोटे टाइम फ्रेम पर अगर कर रहे हो तो छोटे टाइम फ्रेम पर ट्रेंड क्या है, बड़ा टाइम फ्रेम ले रहे हो तो वहाँ पर ट्रेंड क्या है। वीकली चार्ट पर अभी bitcoin ने एक जो नीचे गिरावट की है उसको करेक्शन बोल सकते हैं, क्योंकि अभी वहाँ पर उसने अपने लो को नहीं तोड़ा है, ठीक है। डेली चार्ट पर इसको डाउन ट्रेंड बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर लो पे लो तोड़ता चला आ रहा है bitcoin का प्राइस। आप देख सकते हो कि अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर ये लो बना था तो bitcoin के प्राइस ने इसको तोड़ दिया। यहाँ पर अगर लाइंस को लगा देता हूँ तो और अच्छे समझ में आ जाएगा। देखो सब छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको बताई नहीं जाती। देखो यहाँ पर मैंने एक लाइन को लगाया, वो पिक्सल बढ़ा देता हूँ। ये देखो मार्केट इसको ऊपर जब यहाँ पर टूटी, नीचे गई, वापस इसको रिटेस्ट किया, नीचे गिर गई। तो कौन सा लो क्रिएट हुआ? ये लो क्रिएट हुआ। तो यहाँ से हम लगाते हैं तो ये हमारे सामने, एक मिनट, ये देखो ये हमने लगाई लाइन, तो यहाँ पर देखो ये लो बना था, ये लो टूटा, मार्केट जब ऊपर गई तो इसने एग्जैक्ट यहाँ पर हिट किया, इसी जो सपोर्ट लेवल था इसको तोड़ कर आई थी उसको ही रेजिस्टेंस बनाया और वहाँ नीचे गिर गई। अब बना यहाँ पर क्या, यहाँ पर बना मेरे भाई ये लेवल, ये लो बना, ऊपर गई, यहाँ पर तोड़ा इसको, देखो एग्जैक्ट उसी के आसपास जाकर रिटेस्ट की, गिरी, दोबारा जाकर दो बार जाकर रिटेस्ट किया और गिर गई। सिंपल है, ठीक है, आई बात समझ में। अब देखो एक लो ये बन रहा था, एक लो ये बन रहा था, तो bitcoin ने इसको ब्रेक कर दिया। अब यहाँ पर लो क्या है, यहाँ पर लो है थर्टी थर्टी थ्री थाउजेंड का, तो जाहिर सी बात है हो सकता है इसको टेस्ट करने आ सकती है। तो ये सिंपल सी स्ट्रेटजी है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक चीज़ आपसे पूछना चाहूँगा कि एक नया चैनल यूट्यूब पर मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ, जिस पर जो स्टॉक मार्केट और क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड जो भी आपको सीखना है, मतलब लर्निंग चैनल होगा, उसमें प्योर लर्निंग वीडियो होंगे और हफ्ते में दो से तीन वीडियो मैं उसमें अपलोड करूँगा। डिटेल से वीडियो होंगे, क्योंकि जब कुछ सिखाना होता है तो दोस्तों वीडियो की लेंथ बढ़ती है ना, तो फिर वहाँ पर आपको मुझे ये बताओ कमेंट बॉक्स में कि मुझे उस चैनल को स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर मैं फिर सिर्फ प्राइस की अपडेट करूँगा इस चैनल पर, जो मेरा पुराना चैनल है उस चैनल पर दो से चार दिन पाँच दिन के अंदर मैं वो चैनल क्रिएट करूँगा, तो आपको इन्फॉर्म ज़रूर करूँगा। तो वहाँ पर आपको जिन बंदों को लर्निंग करनी है तो उनके लिए वो वहाँ पर उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसका नाम भी मैं जल्द दे दूँगा। तो उसके बाद जो भी वीडियो होगा 20-25 मिनट, 15 मिनट, 18 मिनट इस तरह से होगा, तो वहाँ पर आपको डिटेल से सिखाने की कोशिश करूँगा स्टेप बाय स्टेप। और उम्मीद करूँगा कि साल भर के अंदर, 6 महीने के अंदर आपको पूरी तरीके से ट्रेंड कर दूँ ट्रेडिंग में। तो ये मेरा उद-, मकसद है, इसमें मुझे कामयाब करिएगा। उस चैनल को जाकर सब्सक्राइब करिएगा। अभी फ़िलहाल मैंने चैनल नहीं बनाया है, जब भी बनाऊंगा तो मैं आपको इन्फॉर्म ज़रूर करूंगा। तो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ कि वीडियो थोड़ा सा लेंथी है लेकिन काफ़ी काम का आपके लिए हो सकता है, तो मुझको इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट अपडेट में मिलता हूँ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।